जिला धौलपूर से इस वक्त की बड़ी खबर राजू शर्मा के साथ बाड़ी शहर में सीवल लाइन के लिए खुदाई का काम बिना अनुमती कर दिया शुरू अध्यक्ष प्रतिनिधी और अधिकारियों को लगा पता तो मोके पर पहुंच रुकवाया काम करीब 20 करोर की लागत से प्रथम फेज के लिए था है इलेन कमपनी को ठेका बाड़ी 22 दिसंबर शहर में पूर की गहलोत सरकार द्वारा स्वीकृत की गई सीवल लाइन के प्रथम फेज के काम में एक बड़ी लापर वही सामने आई है संबंधित कमपनी द्वारा बिना नगर पालिका की अनुमती के शहर की सलकों को खोदना शुरू कर दिया गया ऐसे में शुक्रवार को दिन में जैसे ही नगर पालिका प्रशासन और अध्यक्ष को मामले जानकारी हुई वे मौकिक पर पहुँचे और काम को रुखवाया गया साथ में संबंधित कमपनी के थेकेदार को नोटिस भी जारी किया है नगर पालिका अध्यक्ष प्रतिनेदी होतम सिंग ने बताया कि वो सफाइकार्य को लेकर नगर के वार्ड नौ में निरीक्षन करने गये थे इस दोरान उन्हें पता लगा कि सड़क को खोदा जा रहा है जिसकी जानकारी की गई तो बताया गया कि सीवल लाइन को लेकर कमपनी ने खोदाई का काम शुरू कर दिया है इस पर उन्होंने तुरंक नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी रामजीत सिंग और पालिका की कनिश कभियंता योगेंदर मीना को मौके पर बुलाकर मामली की जानकारी ली उन्होंने बताया कि नगर पालिका से संबंदित कम्पनी ने ना तो कोई स्वीकृती ली है ना ही किसी प्रकार का कोई एनोसी जारी किया है ऐसे में अधिकारियों ने तुरंट काम रुखवा दिया है और संबंधित कमपनी अलेन इंफ्रास्ट्रक्चर के सम्वेदक को नोटिस जारी किया जा रहा है कनिश कभ्यंता योगेंदर मीना ने बताया कि सीवल लाइन का ये काम पूर्व भिहलोट सरकार द्वारा जैपुर की अलेन इंफ्रास्ट्रक्चर कमपनी को दिया है जिसके प्रत्थम फेज के लिए करीब 20 करोड रुपे की राशी जारी की है अब इस काम को लेकर नगरपालिका से समबंदित फार्म को एनोसी लेना है इसके बाद ही काम शुरू करना चाहिए जो नहीं किया गया है इसी के चलते काम बंद कराया गया है इनका कहना है वही दूसरी और Alien Infrastructure Company की स्थानिय समवेदक निखिल सिंगल का कहना है कि रुरीक द्वारा ये काम नगर पालिका को दिया है नगर पालिका से ही वे काम करा रहे हैं ऐसे में इसमें अलग से अनुमती लेने की कोई आवश्यक्ता नहीं है फिर भी जो नोटिस या सूचना मानग की जाएगी उसका जबाब दिया जाएगा अभी काम रुखने की उन्हीं कोई जानकारी नहीं है मामला बार्ग नम्मर 23 में जिसे सपाई अवयान चला था उसमें मैं गया था सपाई कराने वहां देखा था कि सीबल लाइन की पाइप के लिए खुदाई खोड़ की सीशी खुदाई की जा रही थी इसको देगा मैंने पूचा कि परमीशन है नगरपाल का हमारे पास ले लेंगे पहले भी हमारे बारी नगरपाल का की टी एटी की लाइन दरी थी उसका भी कोई रोल कटिंग नहीं ली अब ऐसा ही यह अब कर रहे हैं मैंने जाके और बंद करा दी है